A ball is projected from point A with velocity 20 meter per second at an angle 60 degree the horizontal direction. At the highest point B of the path, the velocity v of the ball will be. तो ये प्रोजेक्टाइल का एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। इसमें 20 मीटर पर सेकंड वेलोसिटी है इस तरह से हॉरिजॉन्टल से 60 डिग्री एंगल पे। तो सबसे पहले तो हम ये कर सकते हैं, ये जो 20 है इसको हम दो कंपोनेंट में डिवाइड कर देंगे। तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इसका हो जाएगा 20 cos 60 डिग्री और इस वेलोसिटी का वर्टिकल कंपोनेंट जो होगा वो होगा 20 sin 60 डिग्री। अब हमें ये पता होता है प्रोजेक्टाइल में कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वेलोसिटी का कभी चेंज नहीं होता है, वो हमेशा सेम होता है क्योंकि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई भी फोर्स नहीं एक्ट होता है। वर्टिकल का बस चेंज होता है क्योंकि वर्टिकल में क्या होता है, एम जी अप्लाई होता है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो वेलोसिटी वर्टिकल में पहले ज़्यादा होता है, फिर थोड़ा कम होता है, फिर जीरो हो जाता है, फिर ऑपोजिट डायरेक्शन में शुरू हो जाता है बढ़ना। ये होता है एम जी फोर्स की वजह से, लेकिन हॉरिजॉन्टल में कुछ चेंज नहीं होता है। तो हॉरिजॉन्टल में स्टार्टिंग में जितना होता है उतना ही हमेशा ही होता है। तो स्टार्टिंग में ये कितना है, ट्वेंटी कॉस सिक्सटी, इसका मतलब है twenty into one by two, इसका मीनिंग है टेन मीटर पर सेकेंड। तो ये हॉरिजॉन्टल में टेन हमेशा रहेगा। तो यहाँ पे हाईएस्ट पॉइंट पे पूछा है horizontal, at highest point the velocity v, तो हाईएस्ट पॉइंट जो है वहां पे सिर्फ वर्टिकल, सिर्फ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होता है, वर्टिकल तो जीरो हो जाएगा, और जो हॉरिजॉन्टल है वो तो कितना होगा, टेन होगा। तो इसीलिए हाईएस्ट पॉइंट पे वेलोसिटी टोटल जो है वो टेन ही हो जाएगा, जो होगा सिर्फ हॉरिजॉन्टल। तो इसका अगर हम आंसर देखेंगे तो ऑप्शन बी में होगा answer ten metre per second.